एक मई 2023 दिन सोमवार। नमस्कार दोस्तों, मैं नंदिनी शर्मा, अजय गुरु एस्ट्रोमनी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सोयाबीन व अन्य खाद्य तेलों में गिरावट के व्यापार के बारे में। दोस्तों, खाद्य तेलों की कीमत पर दबाव बरकरार रहने की संभावना है। विभिन्न कारणों से घरेलू तथा वैश्विक बाजार से खाद्य तेल की कीमतों पर आगे भी दबाव बरकरार रहने की संभावना है। हालाँकि अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन काफ़ी घटने की आशंका है, लेकिन ब्राजील में उत्पादन उससे भी अधिक बढ़ने के आसार हैं, जहाँ सोयाबीन एवं सोया तेल का भाव घटकर नीचे आ गया। वहीं अगर हम उधर अमेरिका में सोयाबीन के बिजाई क्षेत्र में बढ़ोतरी होने की उम्मीद नजर आ रही है। यूक्रेन के निर्यातक सूरजमुखी तेल का निर्यात बढ़ाने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि 18 मई के बाद रूस से हुए करार का जारी रहना मुश्किल लग रहा है। मलेशिया तथा इंडोनेशिया में पाम तेल का भाव गिरता जा रहा है, जबकि निर्यात प्रदर्शन उम्मीद के अनुरूप नहीं है। वहीं कनाडा में कानोला का रकबा बढ़ने की संभावना है। इधर घरेलू प्रभाव में सरसों की जोरदार आपूर्ति जारी रहने तथा भाव घटने से सरसों तेल का दाम लगातार नरम पड़ता जा रहा है, जिसका असर अन्य खाद्य तेलों की कीमतों पर पड़ने लगा है। सोयाबीन बाजार में नरमी का ही माहौल देखा जा रहा था। पाम तेल का आयात खर्च ऊंचा बैठने से कुछ भारतीय खरीदारों ने उसका सौदा निरस्त करके सोयाबीन तेल एवं सूरजमुखी तेल का आयात अनुबंध कर लिया। हालाँकि नेफेड द्वारा किसानों से पाँच हजार चार सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सरसों की खरीद की जा रही है, मगर मंडियों में इसकी कीमतों पर उसका कोई खास असर नहीं देखा जा रहा। अधिकांश प्रमुख मंडियों में सरसों का भाव घटकर न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे आने के कारण किसानों की चिंता एवं परेशानी बहुत बढ़ गई है। सरकार अभी खाद्य तेलों पर आयात शुल्क बढ़ाने के मूड में नहीं है, इसलिए विदेशों से भारी मात्रा में इसे मंगाया जा रहा है, जो काफ़ी सस्ता बैठ रहा है और इसके चलते स्वदेशी खाद्य तेलों की कीमतों पर भी दबाव पड़ रहा है। मलेशिया में पिछले दिनों जुलाई डिलीवरी के लिए crude पाम तेल का वायदा भाव घटकर तीन हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रिंगिट आठ सौ एक दशमलव सत्तावन डॉलर प्रति टन पर आ गया था। इससे साफ संकेत मिलता है कि आगामी महीनों में भी वहां से सस्ते पाम तेल का आयात निरंतर जारी रहेगा और इसके असर से सोयाबीन तेल तथा सूरजमुखी तेल का दाम भी नरम रह सकता है। दोस्तों, ऐसे ही अन्य अपडेट के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।